हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस चैनल पे। इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षक मंडल रायपुर द्वारा शैक्षणिक सत्र 2020-21 में फरवरी माह में जारी किए गए असाइनमेंट नंबर सिक्स लेकर आए हैं। यह असाइनमेंट बारहवीं क्लास विषय इंग्लिश का है। इस असाइनमेंट में सभी प्रश्नों के आंसर आपके बुक से स्पष्ट लिए गए हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लिखे सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दें, जिससे आपको आने वाले अन्य सभी सब्जेक्ट के असाइनमेंट आसानी से प्राप्त हो सके। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं आपके असाइनमेंट में पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए, आपके इंग्लिश के असाइनमेंट में पहला क्वेश्चन में एक तो लेटर लिखने के लिए है, रश ड्राइविंग और रेकलेस ड्राइविंग के लिए, और दूसरा राइटिंग है आपके बुक डिस्काउंट के लिए। तो हम आपके लिए इसमें रैश ड्राइविंग और रेकलेस ड्राइविंग के लिए लेटर लिख लाए हैं। इसे आप अच्छे से लिख सकते हैं। ये हो जाएगा आपके लिए एक लेटर। इसमें यदि आपको देखने में प्रॉब्लम हो रही है तो हम इसे क्रॉप करके सेकेंड दो पार्ट में कर दिए हैं, तो इसे आप अच्छे से एक एक, एक लाइन को, एक एक वर्ड को अच्छे से लिख सकते हैं। ये हो जाएगा आपके रेक और रेकलेस ड्राइविंग के लिए लेटर। ये हो जाएगा पहला पैराग्राफ, पार्ट वन पहला पैराग्राफ। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ दो पैराग्राफ में है, ये हो जाएगा second paragraph. The real culprit are teenagers है, ये टीनेजर्स देख लेंगे अच्छे से एक एक वर्ड को और इसे लिख लेंगे। और लास्ट में यहाँ आ जाएगा योर ट्रूली पुष्पा, लड़की हैं तो लड़के हैं तो पुष्पेंद्र। ये हो जाएगा आपके पहले क्वेश्चन का आंसर। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है। देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या है, आपको बर्थडे पार्टी में इनवाइट के लिए लेटर लिखना है, और दूसरा क्या है, इसमें आपके मदर के लिए हेल्थ सिचुएशन, पेंडेमिक सिचुएशन के लिए एक लेटर लिखना है। तो हमने इसमें आपके लिए बर्थडे पार्टी के लिए लेटर लिखे हैं, इनविटेशन लेटर। तो देख लेंगे आप इसे बर्थडे पार्टी के लिए, इसे आप अच्छे से लिख सकते हैं, डियर रानू, और पूरे लाइन को एक अच्छे से एक एक लाइन को एक एक वर्ड को लिख सकते हैं। लिख लेंगे, यहाँ नाम लिख लेंगे ऋषभ इनक्लेव में और डाल देंगे पुणे 28 मार्च 2020, डेट लिख लेंगे और लास्ट में योर फ्रेंड रीता या रितेश। ये हो जाएगा आपके लिए बर्थडे पार्टी के लिए लेटर। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है, change into direct indirect speech. अब इसमें क्या करना है, डायरेक्ट स्पीच दिया गया है ए बी सी डी, चार चार दिए हैं। डायरेक्ट स्पीच को किस में कन्वर्ट करना है, इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना है। तो देख लेंगे पहला का क्या आ जाएगा, he said I shall he give you my book, इसका आ जाएगा indirect speech, he told me that he should give me he book. Okay, ये हो जाएगा पहले का। सेकंड का हो जाएगा ये थर्ड और फोर्थ। इस प्रकार ए बी सी और डी का इनडायरेक्ट स्पीच ये हो जाएगा ए बी सी डी। इसको आप हर एक लाइन को अच्छे से लिख लेंगे। ये हो जाएगा क्वेश्चन तीसरे का आंसर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। इसमें क्या दिया गया है, चेंज इनटू पैसिव वॉइस। इसमें क्या करना है, पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है, एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में। अब इसमें ए बी सी और डी चार चार पार्ट हैं, इसमें चार है।
इन चारों को आप ए बी सी और डी को इस तरीके से पैसिव वॉइस में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके गाइस, पहले का देख लेंगे हु थॉट यू इंग्लिश, इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे by whom were you taught English, इस तरीके से ए बी सी और डी को लिख लेंगे, ए बी सी और डी इस तरीके से इन चारों को लिख लेंगे, ये हो जाएगा इसका पैसिव वॉइस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, डू एज डायरेक्टेड है इसमें, इसमें भी ए बी सी और डी कितने हैं, चार वर्ड, चार लाइन है, इसमें भी चार क्वेश्चन है, प्रत्येक क्वेश्चन में एक एक अंक है। ओके, अब इसको हम अच्छे से लिख लेंगे। फर्स्ट क्या है, I have found the book I lost it yesterday, combine the pair of sentence using the adjective clause. क्या बोला गया है, इन दोनों सेंटेंस को जोड़ के लिखने के लिए। और इसी प्रकार देख लेंगे बी को भी देख लेंगे, सी और डी को। तो इसका आंसर हम नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप में आपके लिए ले आए हैं, ए बी सी और डी, ये हो जाएगा उसका आंसर डू एज डायरेक्टेड का, ए का, बी का, सी का और डी का। इस तरीके से आप इसे अच्छे से लिख सकते हैं। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.